मध्य प्रदेश में लोकसभा चुनाव का ऐलान हो गया है। प्रदेश की दोनों बड़ी पार्टी चुनावों की तैयारियों में लगी हुई हैं। वही बीजेपी विधायक रमेश मेंदोला ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी को इंदौर से चुनाव लड़ने का न्योता दिया है। दरअसल मेंदोला ने अपने सोशल मीडिया एक्स पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी को चुनौती दी है और कहा है, इंदौर से चुनाव लड़कर दिखाएं, उपहार में बड़ी हार का मिलेगा तोहफा। बता दें कि पार्टी में चर्चा में बने रहने के लिए रमेश मंदोला ने ट्वीट किया है। बड़े अंतर से चुनाव जीतने के बाद भी रमेश मेंदोला को मंत्री नहीं बनाया गया है। अपनी ही पार्टी में लाइमलाइट में रहने के लिए इस तरह के बयान देते रहते हैं। राहुल गांधी को चुनाव लड़ने की चुनौती पर कांग्रेस ने पलटवार किया है। कांग्रेस के पूर्व विधायक कुणाल चौधरी बोले, राहुल गांधी को छोड़िए, मैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को देता हूं आमंत्रण। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी राहुल गांधी की सीट वायनाड से चुनाव लड़ ले।